नमस्कार दोस्तों दोस्तों 22 फीट बाय उनतालीस फीट में 1bhk घर जो कि इस तरह से बनवाए हैं, उसी का मैं आपको प्लान दिखा देता हूँ, जिसमें हॉल होगा, किचन होगा, बेडरूम होगा, उसी के साथ ही स्टेयर केस भी वहाँ पे अरेंज किया है। तो चलिए देख लेते हैं पूरा डिटेल में। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो हमारा है प्लान है जो कि 1bhk। ओके, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इसी का जो डायरेक्शन है उसके बारे में। यहाँ पे देख सकते हैं आप, जो नॉर्थ डायरेक्शन यहाँ पे दिखाया हुआ है, जो कि इस साइड में नॉर्थ हमारा है। तो इस साइड में नॉर्थ है तो सामने का जो हमारा फेस रहेगा वो रहेगा वेस्ट फेसिंग, जो कि हमारा सामने रोड रहने वाला है। तो देखिएगा हमारा जो घर का जो फेस है, जो दरवाज़ा है वो नॉर्थ फेसिंग है, यानी उत्तर दिशा की ओर उसी का जो है मुख है। तो चलिए हम देख लेते हैं पूरा डिटेल में। जैसे कि मैंने आपको बताया, जो हमारा चौड़ाई है घर का वो है 22 फीट। यहाँ पे लगभग देखिएगा 21 फीट 6 इंच, यानी लगभग 22 फीट यहाँ पे हमारा जो है विड्थ है। और जो लंबाई है वो है उनतालीस फीट, यानी 39 फीट। तो चलिए हम देख लेते हैं जो हमारा यहाँ पे एंट्रेंस है, वरांडा है, जो कि 12 फीट बाय 8 फीट का वरांडा यहाँ पे हमने बनवाया हुआ है। वहाँ पे आप सिट आउट के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, बढ़िया स्पेस है यहाँ पे। उसके साथ ही यहाँ पे हमने दिया हुआ है लिविंग हॉल। लिविंग हॉल का जो साइज़ है वो है 12 फीट बाय 15 फीट बाय 12 फीट का। वेंटिलेशन के लिए दो विंडो वहाँ पे अरेंज किए हैं, यहाँ पे डोर है। देखिएगा जैसे कि हम आगे बढ़ेंगे उसी के साथ ही हॉल के साथ ही हमने यहाँ पे स्टेयरकेस दिया हुआ है, जिसका यूज़ आप करके फर्स्ट फ्लोर के लिए जा सकते हैं। और स्टेयरकेस के पास ही हमारा है डब्ल्यूसी और बाथरूम। बाथरूम का जो साइज़ है वो है 7 फीट बाय 4 फीट का, और वेंटिलेशन के लिए 2 फीट का वहाँ पे हमने विंडो दिया हुआ है। और डब्ल्यूसी का जो साइज़ है वो है 4 फीट बाय 3 फीट का, उसी के लिए भी हमने वेंटिलेशन के लिए 2 फीट का विंडो दिया हुआ है। और जैसे कि हम आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे हमारा है बेडरूम, जो कि बढ़िया सा बेडरूम है, 9 फीट बाय 14 फीट का। वेंटिलेशन भी बहुत ही बड़ा एक विंडो दिया है, बस एक ही विंडो है ताकि वहाँ पे हमें वेंटिलेशन प्रॉपर मिले, इसलिए हमने वहाँ पे विंडो का जो साइज़ है वो ज़्यादा दिया हुआ है। उसके साथ हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे हमारा है किचन, जो कि 17 फीट 6 इंच बाय 11 फीट का है। उसकी चौड़ाई है 17 फीट 6 इंच और जो लंबाई है इस तरफ वो है 11 फीट। वेंटिलेशन देखिएगा, यहाँ पे हमारा किचन का टॉप है, किचन काउंटर है, उसी के लिए हमने यहाँ पे एक विंडो दिया हुआ है और दूसरा वाला जो विंडो है वो इस साइड में दिया है। और किचन के लिए हमने यहाँ पे जो है वॉशिंग प्लेस दिया हुआ है, ताकि आप वहाँ पे इम्पोर्टेंट होता है जब भी आप कोई भी अपने घर का किचन वहाँ पे आप अरेंज करते हो अपने घर में, उसी के लिए वॉशिंग प्लेस ज़रूर अरेंज कीजिएगा, ये चीज़ याद रखिएगा।
तो इस तरह से हमने वहाँ पे प्लान बनवाया हुआ है। इसका जो बिल्टअप एरिया है वो कितना है टोटली जो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिएगा बिल्टअप एरिया 870 स्क्वायर फीट, जो कि हमारा ग्राउंड फ्लोर प्लान है, जो कि 870 स्क्वायर फीट है, जिसमें हमने 1 BHK घर बनवाया हुआ है। जो भी हमने यहाँ पे ब्रिक वर्क में जो भी वॉल यूज़ किए हैं उनका जो थिकनेस है वो है 6 इंच। टोटली जो ब्रिक वर्क है वो 6 इंच साइज़ का हमने वहाँ पे। तो दोस्तों इस तरह से हमने वहाँ पे 1 BHK प्लान बनवाया हुआ है।
दिया हुआ।
आपको प्लान कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा। तो दोस्तों इसी तरह के प्लान और थ्री डी एलिवेशन आपको बनवाने होंगे तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। यदि दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन दबा दीजिएगा, ताकि इसी तरह के जब भी लेटेस्ट वीडियो मैं आपके लिए लाऊंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।